दोस्तों, हमें किसी भी सेंटेंस को बोलने के लिए या फिर लिखने के लिए verb की ज़रूरत होती है। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं सबसे ज़्यादा यूज होने वाली verbs और उनकी फॉर्म्स। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि verb की फर्स्ट फॉर्म, जिसे हम कहते हैं बेस फॉर्म, उसका हिंदी अर्थ क्या होता है, उसकी second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म क्या होती है, वो हम देखने वाले हैं। आपको यहाँ पर मैं बता दूं कि verb की सेकंड फॉर्म का यूज़ हमेशा पास्ट TENSE में किया जाता है और verb की थर्ड फॉर्म का यूज़ हमेशा परफेक्ट TENSE में किया जाता है, चाहे वो प्रेजेंट का परफेक्ट हो, चाहे वो पास्ट का परफेक्ट हो, चाहे वो फ्यूचर का परफेक्ट हो। वैसे ही verb की फोर्थ फॉर्म का यूज हमेशा कंटिन्यूअस और परफेक्ट कंटिन्यूअस TENSE में होता है और verb की फिफ्थ फॉर्म का यूज हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट TENSE में ही किया जाता है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया कि verb की ये सभी फॉर्म कहाँ पे इस्तेमाल की जाती हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं verb की फर्स्ट फॉर्म यानी कि बेस फॉर्म। तो हम लेते हैं सबसे पहले गो। इसका हिंदी अर्थ होता है जाना। इसकी सेकेंड फॉर्म होती है वेंट। थर्ड फॉर्म होती है गॉन। फोर्थ फॉर्म होती है गोइंग और फिफ्थ फॉर्म होती है गोज। अगला है डू. इसका हिंदी अर्थ होता है करना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है डिड। थर्ड फॉर्म होती है डन। फोर्थ फॉर्म होती है डूइंग। फिफ्थ फॉर्म होती है डज। अगला है सी। इसका हिंदी अर्थ होता है देखना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है सा। थर्ड फॉर्म होती है सीन। फोर्थ फॉर्म होती है सिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है सीज। अगला है टेक। इसका हिंदी अर्थ होता है लेना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है टूक। थर्ड फॉर्म होती है टेकन। फोर्थ फॉर्म होती है टेकिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है टेक्स। अगला है गिव। इसका हिंदी अर्थ होता है देना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है गेव। थर्ड फॉर्म होती है गिवन। फोर्थ फॉर्म होती है गिविंग और फिफ्थ फॉर्म होती है गिव्स। अगला है रन। इसका हिंदी अर्थ होता है दौड़ना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है रैन। थर्ड फॉर्म होती है रन। फोर्थ फॉर्म होती है रनिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है रन्स। अगला है थिंक। इसका हिंदी अर्थ होता है सोचना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है थॉट। थर्ड फॉर्म होती है थॉट। फोर्थ फॉर्म होती है थिंकिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है थिंक्स।
अगला है राइट। इसका हिंदी अर्थ होता है लिखना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है रॉट, थर्ड फॉर्म होती है रिटन, फोर्थ फॉर्म होती है राइटिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है राइट्स। अगला है कम। इसका हिंदी अर्थ होता है आना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है कैम, थर्ड फॉर्म होती है कम, फोर्थ फॉर्म होती है कमिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है कम्स। अगला है फ्लाई। इसका हिंदी अर्थ होता है उड़ना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है फ्लू, थर्ड फॉर्म होती है फ्लाउन, फोर्थ फॉर्म होती है फ्लाइंग और फिफ्थ फॉर्म होती है फ्लाइज। अगला है ईट। इसका हिंदी अर्थ होता है खाना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है एट, थर्ड फॉर्म होती है इटन, फोर्थ फॉर्म होती है ईटिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है ईट्स। अगला है सिंग। इसका हिंदी अर्थ होता है गाना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है सैंग, थर्ड फॉर्म होती है संग, फोर्थ फॉर्म होती है सिंगिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है सिंग्स। अगला है टीच। इसका हिंदी अर्थ होता है पढ़ाना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है टॉट, थर्ड फॉर्म होती है टॉट, फोर्थ फॉर्म होती है टीचिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है टीचर्स। अगला है ड्रिंक। इसका हिंदी अर्थ होता है पीना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है ड्रैंक, थर्ड फॉर्म होती है ड्रंक, फोर्थ फॉर्म होती है ड्रिंकिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है ड्रिंक्स। अगला है ड्राइव। इसका हिंदी अर्थ होता है चलाना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है ड्रॉव, थर्ड फॉर्म होती है ड्राइवन, फोर्थ फॉर्म होती है ड्राइविंग और फिफ्थ फॉर्म होती है ड्राइव्स। अगला है डिग। इसका हिंदी अर्थ होता है खोदना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है डग, थर्ड फॉर्म होती है डग, फोर्थ फॉर्म होती है डिगिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है डिग्स। अगला है फॉल। इसका हिंदी अर्थ होता है गिरना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है फेल, थर्ड फॉर्म होती है फॉलन, फोर्थ फॉर्म होती है फैलिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है फॉल्स। अगला है बाय। इसका हिंदी अर्थ होता है खरीदना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है बॉट, थर्ड फॉर्म होती है बॉट, फोर्थ फॉर्म होती है बाइंग और फिफ्थ फॉर्म होती है बाइस।
अगला है आस्क। इसका हिंदी मीनिंग होता है पूछना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है आस्क्ड, थर्ड फॉर्म होती है आस्क्ड, फोर्थ फॉर्म होती है आस्किंग और फिफ्थ फॉर्म होती है आस्क्स। अगला है कट। इसका हिंदी मीनिंग होता है काटना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है कट, थर्ड फॉर्म होती है कट, फोर्थ फॉर्म होती है कटिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है कट्स। अगला है हियर। इसका हिंदी मीनिंग होता है सुनना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है हियर्ड, थर्ड फॉर्म होती है हियर्ड, फोर्थ फॉर्म होती है हियरिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है हियर्स। अगला है जंप। इसका हिंदी मीनिंग होता है कूदना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है जंप्ड, थर्ड फॉर्म होती है जंप्ड, फोर्थ फॉर्म होती है जंपिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है जंप्स। अगला है किल। इसका हिंदी मीनिंग होता है मारना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है किल्ड, थर्ड फॉर्म होती है किल्ड, फोर्थ फॉर्म होती है किलिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है किल्स। अगला है ग्राइंड। इसका हिंदी मीनिंग होता है पीसना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है ग्राउंड, थर्ड फॉर्म होती है ग्राउंड, फोर्थ फॉर्म होती है ग्राइंडिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है ग्राइंड्स। अगला है मीट। इसका हिंदी मीनिंग होता है मिलना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है मैट, थर्ड फॉर्म होती है मैट, फोर्थ फॉर्म होती है मीटिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है मीट्स। अगला है कीप। इसका हिंदी अर्थ होता है रखना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है कैप्ट, थर्ड फॉर्म होती है कैप्ट, फोर्थ फॉर्म होती है कीपिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है कीप्स। अगला है कैच। इसका हिंदी अर्थ होता है पकड़ना। इसकी सेकंड फॉर्म होती है कॉट, थर्ड फॉर्म होती है कॉट, फोर्थ फॉर्म होती है कैचिंग और फिफ्थ फॉर्म होती है कैचेस। तो ये थी हमारी कुछ इंपॉर्टेंट verbs और उनकी forms. अगर आप TENSE सीखना चाहते हैं तो आप हमारी ये वीडियो देख सकते हैं जिस पर एक मिलियन से भी ज़्यादा व्यू हैं। Thanks for watching this video.